हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel A S R the expert में। एक इंटरेस्टिंग स्टॉक का स्टडी कर रहा था, सोचा आपके साथ में शेयर करूं। एक छोटी सी वीडियो बनाते हैं। स्टॉक का नाम है maxhealthcare। अभी करंटली ये अवेलेबल है दो सौ सात रुपये के प्राइस पर। अगर आप इसको देखें नाइन्टी सेवन रुपीज़ के अराउंड पे अगस्त सितंबर के अराउंड में स्टार्ट हुआ था और अभी दो सौ तेरह का हाई टच करा है, तो मतलब अपने प्रीमियम वैल्यू के अराउंड पे चल रहा है। मार्केट कैपिटलाइजेशन है अठारह हज़ार सात सौ एक करोड़ रुपए की, कैश इक्विवेलेंट चार सौ दो करोड़ रुपए का इनके पास में अवेलेबल है। पीई देखेंगे टू थर्टी फाइव का थोड़ा हायर साइड पे दिखेगा, लेकिन जब आप इसके पीयर्स के संग में कंपेयर करोगे अपोलो में, वो पाँच हज़ार से ऊपर के पीई पे अभी करंटली अवेलेबल है। और इसकी अगर हम बात करते हैं प्राइस टू बुक वैल्यू के अराउंड में, तो अगर अपोलो के संग में कंपेयर करते हैं तो वो साढ़े तेरह के प्राइस टू बुक पे चल रहा है, जबकि सवा चार के प्राइस टू बुक में चलता है। तो यहाँ पे आपको रीजनेबल समझ पे आएगा। अब इसकी फाइनेंशियल्स को अगर मोटा-मोटा देखते हैं तो यहाँ पे दिखाई देगा लास्ट ईयर इसने एक हज़ार चौरानवे करोड़ रुपए का रेवेन्यू करा था सेम पॉइंट ऑफ टाइम पर, जबकि अभी ग्यारह सौ साठ करोड़ का यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखेगा। लेकिन अगर इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने वाली, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो क्वार्टर टू क्वार्टर में दिखाई देगा थर्टी फोर करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में, अभी करंट में है वन थर्टी फाइव करोड़ रुपीज़ का। तो यहाँ पे आप डेफिनेटली इंप्रूवमेंट देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ की इंपॉर्टेंस बातें बता दूं, अप्रॉक्सीमेटली सोलह से सत्रह फैसिलिटीज़ इनके पास में अवेलेबल है, मेजरली दिल्ली एनसीआर के अंदर में है। और, अ, कुछ बड़े हॉस्पिटल्स में बात करें तो मुंबई का नानावती हॉस्पिटल और, अ, दिल्ली का बी एल कपूर हॉस्पिटल्स भी इनके पास में ही आता है, जो मैक्स के नेम के अलावा इनके पास में चलते हैं। यहाँ पे स्टेक्स की अगर बात करते हैं तो रेडिएंट जो नानावती हॉस्पिटल को मेंटेन करती थी उनके पास में अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी वन परसेंट की स्टेक है। अभय सोनी जो मैक्स में से है ट्वेंटी थ्री परसेंट की स्टेक उनके पास में है। ओवरऑल मोटा मोटा सेवेंटी फाइव परसेंट की स्टेक्स प्रमोटर्स के पास है, एफ आई आई के पास सेवनटीन परसेंट की स्टेक है, सेवन परसेंट की स्टेक्स अवेलेबल रहती है पब्लिक के लिए। तो ऐसे में लिमिटेड इक्विटीज अवेलेबल है मार्केट में, तो यहाँ पे प्राइसेस आपको जनरली अपवर्ड मूव करते हुए दिखाई देने चाहिए। और अगर मैं इनकी थोड़ी सी एसेट क्वालिटी की बात करते हैं तो आपको हॉस्पिटल्स के बारे में समझना पड़ता है कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है नंबर ऑफ बेड्स, क्योंकि बेड्स के थ्रू ही ये ज़्यादा कमाते हैं, इन पेशेंट रेवेन्यू मेजर होता है। तो यहाँ पे देखेंगे थर्टी फोर हंड्रेड बेड्स की कैपेसिटी इनके पास में अवेलेबल है, जिसमें से लगभग एटी फाइव परसेंट बेड्स इनके मेट्रो सिटीज़ के अंदर में है। और ऑक्यूपेंसी की बात करूँ तो सेवेंटी वन परसेंट से ज़्यादा ऑक्यूपेंसी रहती है, मतलब ज़्यादातर बेड इनके पास में फिलअप ही रहते हैं। Average revenue per occupied bed की बात करते हैं, मतलब हर बेड से लगभग कितना कमाते हैं, अप्रॉक्सीमेटली पचास हज़ार, मतलब फोर्टी नाइन थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का एवरेज रेवेन्यू है। एवरेज लेंथ ऑफ स्टे, मतलब जो पेशेंट एडमिट होता है तो इन पेशेंट का average length of stay approximately साढ़े पाँच परसेंट, साढ़े पाँच दिन के बराबर वह है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कोविड के टाइम पे भी इन्होंने अप्रॉक्सीमेटली बारह सौ बेड कोविड के लिए प्रोवाइड करे थे, तीन लाख सत्रह हज़ार से ज़्यादा कोविड के टेस्ट करे हैं। इसके अलावा जो अदर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करी है कोविड के टाइम पर वो एडिशनल है।
एक बहुत ही प्रीमियम क्लास हॉस्पिटल से अगर आप देश के टॉप मोस्ट हॉस्पिटल चेन्स की बात करते हैं तो आप उसमें maxhealthcare को पाएंगे। अपवर्ड मूवमेंट के अंदर पे है तो ये स्टॉक को मैं आपको रेकमेंड करना चाहूँगा कि आप इसको एसआईपी मोड में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में देखें, जहाँ पे आप हर मंथ थोड़ा-थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करें। लमसम में इन्वेस्टमेंट करने की सजेशन नहीं दूंगा। अपनी तरफ से रिव्यू करें और तभी आप इन्वेस्टमेंट करें जब आपको अच्छा लगे। मुझे क्वालिटी स्टॉक लगा तो मैं सोचा आपके साथ शेयर करूँ। Thank you very much.